Rahul Gandhi का सवाल, Bangladesh में जो कुछ हो रहा है क्या उसमें पाकिस्तान या किसी अन्य देश का हाथ भी हो सकता है? विदेश मंत्री S Jaishankar का जवाब, Bangladesh की स्थिति अभी एक डेवलपिंग सिचुएशन है, हम हर एंगल से जांच कर रहे हैं जिसमें यह एंगल भी शामिल है। केंद्र सरकार की तरफ से 6 अगस्त की सुबह एक ऑल पार्टी मीट बुलाई गई, सर्वदलीय बैठक। वजह Bangladesh. सरकार ने सभी पार्टियों को बताया कि Bangladesh की स्थिति पर भारत का क्या स्टैंड है, क्या कदम उठाए जा रहे हैं, क्या सतर्कता बरती जा रही है। India Today से जुड़े सूत्रों के मुताबिक इसी meeting के दौरान Rahul Gandhi और S Jaishankar के बीच ये संवाद हुआ। Rahul समेत बैठक में मौजूद अन्य लोगों ने सरकार से तमाम सवाल किए, S Jaishankar ने जवाब भी दिए। इसके बारे में बताएं उससे पहले जान लीजिए कि बैठक में मौजूद कौन-कौन था। सरकार की तरफ से बैठक में मौजूद खास नाम रहे गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, विदेश मंत्री S Jaishankar और अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री किरेन रिजिजू। वहीं विपक्ष की तरफ से मौजूद खास लोग रहे लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi, केसी वेणुगोपाल, डीएम के नेता टीआर बालू, एनसीपी के नेता सुप्रिया सुले। अब जानिए meeting से निकली तीन सबसे अहम बातें। पहली खास बात यह रही कि सभी पार्टियों ने Bangladesh के मुद्दे पर सरकार को समर्थन दिया है, क्योंकि ये देश की अखंडता और सुरक्षा से जुड़ा मसला है। इस बात की जानकारी S Jaishankar ने ट्वीट करके भी दी। दूसरी खास बात, Sheikh Hasina भी अभी भारत में ही हैं, उनके फ्यूचर प्लान्स अभी स्पष्ट नहीं हैं। सरकार की तरफ से Sheikh Hasina के साथ बात की गई है। meeting से निकली तीसरी खास बात, Bangladesh से लगे बॉर्डर या किसी भी अन्य बॉर्डर को लेकर चिंता की कोई बात अभी नहीं है। meeting के दौरान ही Rahul Gandhi ने सरकार से कुछ और सवाल भी पूछे। Rahul ने पूछा, Bangladesh के मामले पर सरकार की मीडियम और लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी क्या है? S Jaishankar ने इस पर जवाब देते हुए कहा, यह स्थिति अभी फ्लूइड और डेवलपिंग है। Bangladesh में अभी भी चीज़ें घटित हो रही हैं, सरकार इस पर पैनी नज़र रखे हुए है और उसी हिसाब से आगे की योजना बनाई जाएगी। Rahul का अगला सवाल, Bangladesh में बाहरी ताकतों के सक्रिय होने की कितनी संभावना है? एक पाकिस्तानी जनरल ने सोशल मीडिया पर डीपी बदलकर प्रोटेस्ट को सपोर्ट किया था। Jaishankar का जवाब इस पर भी आया। उन्होंने कहा, हम जांच कर रहे हैं, लेकिन बाहरी ताकतों के हाथ होने की बात कहना अभी जल्दबाजी है। विपक्ष की तरफ से यह भी पूछा गया कि क्या Bangladesh में एंटी इंडिया सेंटिमेंट्स भी दिख रहे हैं। इस पर सरकार ने जवाब दिया कि कुछ जगहों पर ऐसा दिखा है, पर जो भी सरकार आएगी वो भारत के साथ डील करेगी। सरकार ने ये जानकारी भी दी कि करीब बीस हज़ार भारतीय Bangladesh में थे। एडवाइजरी जारी होने के बाद करीब आठ हज़ार लोग लौट आए हैं। बारह से तेरह हज़ार भारतीय अभी वहाँ हैं। ऑल पार्टी मीट में सरकार ये सारी बातें बता गई। विपक्ष ने कहा कि वो राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर सरकार के साथ है। रही बात Sheikh Hasina की, तो वो अभी हिंडन एयरबेस पर ही रुकी हैं। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से एक खबर आ रही है कि वो ब्रिटेन जा सकती हैं, लेकिन अभी वहां से क्लियरेंस नहीं मिला है। Bangladesh के हालातों पर हम लगातार आपको अपडेट्स देते रहेंगे। देखते रहिए The Lallantop. इस स्टोरी के लिए तमाम जानकारी जुटाई थी हमारे साथी अभिषेक त्रिपाठी ने। शुक्रिया।